जमशेदपुर पोटका पोटका के शंकरदा गाव में सामपो की देवी मा मनसा की पूजा अर्चना को लेकर भव्य जापान ओजा गुनी के द्वारा बिश्धर सापो का खेल का आयोजन किया गया जिसमें तीन ओजा गुनियोद्वारा एक दर्जन से ज्यादा जहरीले नाग सामपो को लाकर एक शोभायात्रा के माध्यम से हजारों की संख्या में उपस्थित भक्तों के समक्ष सामपो का खेल का आयोजन किया गया जिसमें भक्तों में आपार श्रद्धा एवं विश्वास है कि सामपो की देवी मा मंसा की श्रद्धा भाव से पूजा अर्चना करने पर निसंतान दंपत्ती को संतान की प्राप्ती होती है तथा इन बिश्धर सामपो के दसने का खत्रा भी नहीं रहता है वही पूर्व जिला परिशत करुणा मई मंडल एवं जिला परिशत पिंकी मंडल ने बताया कि शंकरदा गाव में लगभग 105 वर्षों से मा मंसा की पूजा अर्चना होती आ रही है मगर सबसे बड़ी बात है कि शंकरदा एवं उसके आसपास के गाव में जहरीले सापो के डसने से एक भी व्यक्ती की जान नहीं गई है वही सुख, शांती, सम्रिध्धी, आधी की मनोकामना को पूर्थी के लिए लोग सामपो की देवी मा मंसा के शोभायात्रा में हजारों की संख्या में भक्तगण शामिल होते हैं जिसमें दूर दरा से भक्तगण पहुँचते हैं एवां इन सामपो का दर्शन कर अपने आपको धन्य करते हैं जापान के दौरान मुख्य रूप से मारकंड भकत, हर्विंदर भकत, निरंजन भकत, शैलेंद्र गोप, नकुल गोप, धनपती भकत, बनमली भकत, अभिशेक गोप, कौशिक मंडल आधी उपस्थित रहे इन सीबूर भकत गाओ में के मामनसा की फुजा हो रही है, जो हमारे नुर्टेंब को खरते हैं और नाबे किसी फुजा की जाते है, यहांपे पोराग्रामशा जीजार साम चाजा बिलाता है, इन से नाबे को चलाया जाता है, जापान, उसको हम दो जापान बोलते हैं, इस दोजमें दोज़ानबी दोज़ा होता है। शाफों की बुट से कलाकारियों उनका यह दिखाते हूं। और यह बहुत पुरामिक हुआ है। अधिनी प्रग्राम यह अधित्य वह भिश्य तोज़ाने दिशा है। पहले तो मैं गाक संक्रान्ती के दीन हर वर्ष के सदीयों कुराना है सो साल से उपर हो गया है यहां हर बर्स आदिट्न के लिए संपेराईय वह सापका ना कुर्म होता है है के हमाने माँ यहां कम यहां होता है हमारे गाव में विस्ताहरी मामनसा देवी का अक्रिपन क्रिपा है हमारे गाव के सारे वक्त लोग उन से आज़ित थे उनके चरनों में जिसके करण याद कभी बन शर्प दनिशन में हमारे दहींद है